नमस्कार, आदाब, न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। दिल्ली, 9 साल की दलित बच्ची के साथ गैंगरेप, परिवार का आरोप, जबरन किया गया दाह संस्कार। बच्चों और महिलाओं को कैसे मिले पोषण, आंगनवाड़ी के 1.93 लाख पद खाली। पंजाब की नौकरी गारंटी योजना में घोटाला, मृत लोगों के नाम पर जा रहा है पैसा। यूएस सीडीसी की रिपोर्ट, डेल्टा वेरिएंट चेचक जितना संक्रामक। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 42,625 नए मामले, पाँच सौ बासठ मरीजों की मौत। हाल ही में दिल्ली में भी हाथरस दोहराया गया। दिल्ली कैंट के पुराना नागल स्थित शमशान घाट में वाटर कूलर से पानी लेने गई 9 साल की दलित बच्ची के साथ कथित तौर पर सामूहिक दुष्कर्म कर उसकी हत्या के बाद जबरन अंतिम संस्कार कर दिया गया। इस मामले में करीब 200 लोगों के विरोध प्रदर्शन के बाद आरोपी पंडित राधेश्याम और उसके 3 साथियों को police ने गिरफ्तार किया है। उन पर पहले ही police ने गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज किया था। बाद में दिल्ली महिला आयोग और एससी एसटी आयोग के दखल के बाद police ने प्राथमिक जांच के बाद सामूहिक दुष्कर्म, हत्या, साक्ष्य छुपाने, POCSO, SC SC act, SC ST act और धारा 506 के तहत मामला दर्ज किया है। जन दबाव के, जन दबाव से मजबूर होकर police को चारों को गिरफ्तार करना पड़ा। इस मामले में congress नेता rahul gandhi ने बुधवार को पीड़ित परिवार से मुलाकात की है। इस मुलाकात के बाद राहुल ने कहा कि पीड़ित परिवार इंसाफ चाहता है और उन्हें कुछ नहीं चाहिए। पीड़ित परिवार का कहना है कि उनके साथ न्याय नहीं हो रहा है, इसलिए उन्हें मदद की ज़रूरत है। राहुल ने कहा कि इंसाफ मिलने तक हम उनके साथ खड़े हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी बच्ची के परिवार से मिलकर उन्हें 10 लाख रुपए का मुआवजे का ऐलान किया है। न्यूज़क्लिक ने बच्ची के परिवार से बात की है, आइए देखते हैं रिपोर्ट।
न्यूज़ क्लिक की तरफ से ग्राउंड रिपोर्ट में इस समय हम खड़े हैं नांगल गांव में। वही नांगल गांव जहां एक तारीख को, एक अगस्त को एक छोटी बच्ची के साथ तथाकथित तौर पर बलात्कार हुआ और उसकी लाश को जला दिया गया। हमारे बगल में ही है शमशान घाट।
करे केस मत बढ़ाओ तो सब कैसे लड़वे को पैसे ना है तो कूड़ा चुगती है, तू भीख मांगती है। इसको नहीं कि नहीं बात को दबा दो, बच्ची को बात को दबा दो, बच्ची की बात मत उखाड़ो, बच्ची की बदनामी होगी, आपकी भी बदनामी होगी, ये होगा वो होगा।
उसी शमशान घाट में ये दूसरी घटना है। पहले दो लड़कियां द्वारका से आई थी, उस उनके साथ हुआ था, कोई ऑप्शन नहीं उठाता, उनके लिए कुछ भी नहीं हुआ था। और अब ये छोटी सी आठ साल की, नौवीं में लगी थी लड़की, नौ साल में, और ऐसा हुआ उसके साथ।
बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स यहाँ पे आने स्टार्ट हो गए हैं। हमने उस बच्चे के लिए प्रोटेस्ट स्टार्ट किया था। अब उस चीज़ को बढ़ता देखकर अपनी राजनीति चमकाने के लिए तरह तरह के लोग अब यहाँ पे आ रहे हैं। और अभी हमारे पास डिफेंस की तरफ से भी लेटर आया है कि हमें यहाँ पे खाली करने के लिए जो है अल्टीमेटम दिया जा रहा है।
ऐसा लग रहा है हमें कि जैसे शासन और प्रशासन मिला हुआ है, वो इस देश के गरीबों को, महिलाओं को, मजदूरों को, किसानों को ये बताने के लिए आई है कि राजा तानाशाह होता है और कैसा होता है, वो अपनी तानाशाही दिखा रहे हैं, जिसका असर रोज़ लोगों पे हो रहा है। रोज़ इस देश में हजारों महिलाओं पे अत्याचार हो रहा है, हजारों गरीबों पे, हजारों मजदूरों पे, ये आपके सामने है जो हो रहा है।
मेरे ख्याल से आज तक वो हाथरस कांड पे ही नहीं बोल पाए हैं तो यहाँ के लिए क्या बोलेंगे? हम तो नहीं उनको अपना मान सकते। सरकार इस जाति के लिए कभी बोलने का सोच ही नहीं सकती, ठीक है ना? क्योंकि वो मनुवादी लोग हैं, वो हमारे इसे जो शेड्यूल कास्ट के जो लोग हैं उनके बारे में कभी आवाज़ नहीं निकालेंगे।
बात बात पे ट्वीट करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी तक दिल्ली कैंट के नांगल गांव में बच्ची के साथ हुए इस बर्बर कांड पर एक लाइन, एक लफ्ज न लिख पाए न बोल पाए। हाथरस उत्तर प्रदेश में हुआ था। उत्तर प्रदेश में दलित बच्ची को जलाया गया था, सबूत मिटाया गया था। ठीक उसी तर्ज पर इस समय हम खड़े हैं शमशान घाट में, जहां 9 साल की दलित बच्ची को जलाया गया और उस पूरे केस को छुपाने की पूरी कोशिश दिल्ली police ने की। ये जो सब माहौल बनाया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश हो या दल, दिल्ली, हर जगह अगर बच्ची पिछड़ी समुदाय से आती है, अगर लड़की दलित समुदाय से आती है, तो उसके प्रति पूरी की पूरी तरह से असंवेदनशीलता वैसे ही बनी रहेगी, क्रिमिनल साइलेंस उसी तरह से बना रहेगा। दोषियों को बचाने के लिए पूरा police प्रशासन, मोदी सरकार उसी तरह से मुस्तैद रहेगी।
राज्यसभा में एक सवाल का उत्तर देते हुए महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति जुबिन ईरानी ने बताया कि देश में आंगनवाड़ी में विभिन्न स्तरों पर एक दशमलव नौ तीन लाख पद रिक्त पड़े हैं, जिनमें से एक दशमलव उनतीस लाख पद अकेले पाँच राज्यों, उत्तर प्रदेश में पचास हज़ार छः सौ सत्तर, पश्चिम बंगाल में तैंतीस हज़ार चार सौ उनतालीस, महाराष्ट्र में उन्नीस हज़ार चार सौ अठहत्तर, तमिलनाडु में पंद्रह हज़ार सात सौ बीस और बिहार में नौ हज़ार आठ सौ अट्ठाईस पद खाली पड़े हैं। आंगनवाड़ी देश में पोषण प्रदान करने के मामलों में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इतनी बड़ी संख्या में पद खाली होने और सभी स्वीकृत आंगनवाड़ी केंद्रों का संचालन न होने का सीधा प्रभाव बच्चों और महिलाओं को मिलने वाले पोषण पर पड़ रहा है। केंद्रीय मंत्री ने पोषण से संबंधित एक दूसरे सवाल का जवाब देते हुए संसद में बताया कि देश में छः माह से लेकर छः वर्ष के बीच नौ दशमलव सत्ताईस लाख बच्चे अत्यधिक कुपोषण का शिकार हैं, जिनमें से सबसे अधिक चार लाख बच्चे अकेले उत्तर प्रदेश से हैं।
वर्तमान में देश में करीब 14 लाख आंगनवाड़ी केंद्र स्वीकृत हैं, जिनमें से अभी वर्तमान में तेरह दशमलव सतासी लाख ही संचालित हैं। यानी कि देश में आंगनवाड़ी के स्वीकृत केंद्रों में से बारह हज़ार दो सौ पैंसठ केंद्र संचालित ही नहीं हैं। आंगनवाड़ी के विभिन्न कार्यक्रमों को संचालित करने के लिए पूरे देश में सत्ताईस दशमलव इकतालीस लाख कर्मचारी और आंगनवाड़ी कार्यकृति और सहायिका हैं, जिनमें सात हज़ार पिचहत्तर सी डी पी ओ, सुपरवाइज़र के इक्यावन हज़ार तीन सौ बारह पद, इसके अलावा चौदह लाख कार्यकृतियों, बारह दशमलव तिरासी लाख सहायिकाओं के पद स्वीकृत हैं, जिनमें से सी डी पी ओ के दो हज़ार एक सौ इक्यानवे पद, जो कि कुल स्वीकृत पदों का इकतीस प्रतिशत है, सुपरवाइज़र के करीब सत्रह हज़ार, जो कि कुल स्वीकृत पदों का तैंतीस प्रतिशत है। कार्यकृतियों के इकहत्तर हज़ार से अधिक पद और सहायिकाओं के एक लाख से अधिक पद खाली पड़े हुए हैं। न्यूज़ क्लिक की ये डाटा स्टोरी आप हमारी हिंदी वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। पंजाब की नाभा तहसील के डाकुआ गांव के भीम सिंह की मौत पिछले साल इकसठ साल की उम्र में हो गई थी, मगर मनरेगा के आंकड़ों के अनुसार उन्होंने पिछले साल 28 फरवरी और 16 नवंबर और इस साल 31 मई और 6 जून के बीच मनरेगा में काम के लिए आवेदन किया था और उन्हें इस दौरान के काम का पचहत्तर सौ रुपये का भुगतान भी किया गया। मनरेगा के रिकॉर्ड में दर्ज है कि भीम सिंह ने मनरेगा के काम करके कुल तीस हज़ार रुपये कमाए हैं। भीम सिंह की पत्नी ने बताया है कि भीम सिंह ने मनरेगा में कभी काम किया ही नहीं। 22 जून को जब भीम सिंह के मामले का खुलासा हुआ तो गांव के बीडीओ परवेश गोयल ने एक कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहे शख्स को नौकरी से निकाल दिया और कहा कि इस हेरफेर में उसी का हाथ था। यह ऐसा अकेला मामला नहीं है, गांव के अन्य मामले भी ऐसे ही हैं जहां मृत शख्स के नाम पर काम अलॉट होने के रिकॉर्ड दर्ज हैं और इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है कि वो पैसा किसके पास जा रहा है। इसके अलावा ऐसे भी मामले हैं जिसमें काम के काम के पैसे किसी और के अकाउंट में भेजे जा रहे हैं। पटियाला के लुबना टेकू गांव की रोमाल कौर ने बताया कि उन्होंने मनरेगा में जो काम किया उसका पैसा उनके पास नहीं आया। एक साल तक धक्के खाने के बाद उन्हें रिकॉर्ड में दिखाया गया कि अठारह हज़ार रुपये का भुगतान गांव की किसी रुपिंदर कौर के नाम पर किया गया है। मनरेगा नौकरी गारंटी योजना में हो रहे इन घोटालों का इल्ज़ाम गांव वालों ने प्रशासन पर लगाया है और ये भी कहा है कि ये काम लंबे समय से हो रहा है, जिसमें गांव के सरपंच से लेकर बीडीओ, प्रशासन सब शामिल हैं। covid के मामले पूरी दुनिया में फिर से बढ़ रहे हैं, मुख्य तौर से डेल्टा वेरिएंट के कारण। अमेरिका के centre for disease control CDC की एक रिपोर्ट में चेताया गया है कि टीकाकरण के बावजूद संक्रमित हो रहे लोगों की संख्या बढ़ रही है। इसे वैज्ञानिक ब्रेक थ्रू मामले कहते हैं, यानी टीके लगवाने के बाद भी लोग covid से संक्रमित हो रहे हैं। रिकॉर्ड में कहा गया है कि डेल्टा वेरिएंट या किस्म का फैलना उतना ही आसान है जितना चेचक का, लेकिन टीकाकरण के टीकाकरण से ज़्यादा घातक स्थिति और मौत का खतरा कम हो सकता है।
NewsClick के editor in chief Prabir Purkayastha ने इस मामले पर वैज्ञानिक सत्यजीत रथ से बात की है। आइए सुनते हैं।
सत्यजीत, पहली बात, सीडीसी की जो रिपोर्ट है सीडीसी की जो रिपोर्ट है अमेरिका की जो इन इन विषयों पर चर्चा करने वाले संस्था है उनकी रेगुलेटरी संस्था है तो पहली बात तो यह है कि डेल्टा हमारे यहाँ से शुरू हुआ। चर्चा वो कर रहे हैं रिसर्च की वहाँ पर जो हमें खबर मिल रही है वहाँ से मिल रही है। इस तरह के हिंदुस्तान में, भारतवर्ष में इस तरह के रिपोर्ट जो है, क्या हमारे रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन, हमारे जो मेडिकल इंस्टीट्यूट आईसीएमआर है, उन्होंने ऐसा कुछ बनाया क्या? और क्या इसके बारे में हमें कोई जानकारी है?
Indian Council of Medical Research ने शायद इस तरीके की एक रपट सरकार को दी हुई है, सुनने में आता है, लेकिन आम लोगों तक पहुँची हुई मैंने तो सुनी नहीं है। ये हुई एक बात। दूसरी बात ये कि सीडीसी जिसका आप ज़िक्र कर रहे हैं कि अमेरिका की जो सरकारी संस्था है, यानी कि संक्रामक बीमारियों पर अन्वेषण करने वाली संस्था, सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल, तो उनके पास सबूत काफी बहुत ज्यादा है, आंकड़े बहुत ज्यादा है, सबूत ज्यादा है, और इसलिए जो कुछ अनुमान लगाने हैं अमेरिका के बारे में वो बड़े ठोस आधार पर लगा सकते हैं। हमारे पास, जैसे कि हम लोग चर्चा करते आए हैं, आंकड़े उतने भरोसेमंद नहीं है और जितनी वायरस की प्रणाली निश्चित करनी है, सीक्वेंसिंग करनी है, वो बहुत कम पैमाने पर हुई है, तो इसलिए हमारी पास आंकड़ों का भी अकाल ही तो है। तो ये दोनों कारण है कि हमारे हिंदुस्तान के बारे में, भारत के बारे में जो परिस्थिति है उसको लेकर इतने सीधे रपट नहीं निकल सकते।
डेटाबेस, हमारे यहाँ डेटाबेस की जो है काफ़ी कमी है, क्योंकि हमने उस तरह से जीनोम सीक्वेंस किया नहीं है।
जी।
एक जो हमारे बीमारी, बीमार लोग हैं उनसे लेकर सैंपल्स लेके इस पैमाने पे हमने जीनोम सीक्वेंस किया नहीं। और जो हम पहले भी चर्चा करते आए हैं, यूके ने किया है और कुछ और देशों ने किया है। अमेरिका का ये रिपोर्ट जो है उसकी अपनी काफ़ी ज़्यादा संख्या में जीनोम सीक्वेंस करके और उसको मैप करके उन्होंने ये हमें बतला रहे हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 4 अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के बयालीस हज़ार 625 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से पाँच सौ बासठ मरीजों की मौत हो गई है, जिनमें से 24 घंटों में सबसे ज़्यादा 177 मरीजों की मौत सिर्फ महाराष्ट्र में हुई है। वहीं केरल में एक सौ अड़तालीस मरीजों की मौत हुई है और उड़ीसा में उनहत्तर मरीजों की मौत हुई। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित छत्तीस हज़ार छः सौ अड़सठ मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ सत्रह लाख उनहत्तर हज़ार एक सौ बत्तीस हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख पच्चीस हज़ार सात सौ सत्तावन लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव छत्तीस फीसदी यानी तीन करोड़ नौ लाख तैंतीस हज़ार बाईस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक दशमलव दो नौ फीसदी यानी चार लाख दस हज़ार तीन सौ तिरपन हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार कोरोना की, कोरोना वैक्सीन की अड़तालीस करोड़ बावन लाख छियासी हज़ार पाँच सौ सत्तर डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से बासठ लाख तिरपन हज़ार सात सौ इकतालीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के daily राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें, साथ ही यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।